Hello champions, welcome back to your own YouTube channel First Flight. दोस्तों आज हम करेंगे हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन के अंतर्गत जी हिंदी हिंदी सिनेमा का question paper. तो इसमें टोटल क्वेश्चंस आए थे फाइव और करके आए थे, तो आपको कोई भी फाइव अटैम्प्ट करना था। तो अगर आप फाइव टॉपिक अच्छे से करके जाते हैं तो आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी सिनेमा के सैद्धांतिक हिंदी सिनेमा के सैद्धांतिक आधारों का विवेचन कीजिए। तो इसमें आप उसके सैद्धांतिक आधार मतलब उसका जो मूल आधार है वो क्या है, तो वो है कि समाज में जो प्रचलित अवधारणाएं हैं उस उससे लोगों को प्रेरित करना, लोगों को मतलब जागरूक करना कि समाज में उसके चल क्या रहा है, समाज का एक तरीके से आप दर्पण कह सकते हैं। उसके बाद अथवा करके दूसरा क्वेश्चन था कि हिंदी सिनेमा में गीत संगीत की महत्वपूर्ण भूमिका है। तो सबसे पहले तो आप इसमें डेफिनेशन दे सकते हैं कि हिंदी सिनेमा मतलब है क्या। उसके बाद गीत संगीत आप एक दो एग्जाम्पल्स दे के उसके थ्रू समझा सकते हैं कि हिंदी सिनेमा में गीत की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। कैसे? तो हिंदी सिनेमा में जो संगीत है, गीत है, वो लोगों को एक तो मनोरंजन प्रदान करता है। दूसरा ये है कि जो बहुत सारे ऐसे सॉन्ग होते हैं जो हमें क्या करते हैं, प्रेरित करते हैं। तो आप इसको अच्छे से उदाहरण के थ्रू समझा सकते हैं। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है, हिंदी सिनेमा के उद्भव उद्भव और विकास के प्रमुख बिंदुओं पर विचार कीजिए। तो ये वाला जो टॉपिक है वो मैंने मतलब आप First Flight channel के प्लेलिस्ट में जाकर विजिट कर सकते हैं। ये टॉपिक मैंने अपलोड किया है और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आपको समझ आ जाएगा। तो एक बार आप ज़रूर देखिएगा कि हिंदी सिनेमा का कैसे कैसे विकास हुआ है नाइन्टी के दशक में, उसके बाद उसके बाद का सारा मैंने एक्सप्लेन किया है, तो आप वहाँ पर जाकर देख लीजिएगा। उसके बाद इसका अथवा था कि हिंदी सिनेमा में नब्बे के दशक के बाद आए बदलावों को रेखांकित कीजिए। तो इसमें भी यही है कि जो विकास हुआ है वो नब्बे के बाद हिंदी सिनेमा का कैसा विकास हुआ है, मतलब रंगीन फिल्मों का प्रचलन आ गया, उसके बाद बहुत सारे सॉन्ग्स इसमें ऐड ऑन होने लगे, सिनेमा में कैमरे की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। तो ये सारे आप विकास लिख सकते हैं। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, सिनेमा निर्माण में कैमरे का महत्व क्या है। तो ये टॉपिक भी मैंने अपलोड किया है, तो आप जाकर चेक कर सकते हैं First Flight channel पे कि हिंदी सिनेमा में कैमरे की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। जैसे एक इंसान आइज़ के बिना कैपेबल नहीं है कुछ भी देखने में, वैसे ही हिंदी सिनेमा जो है वो कैमरे के बिना कुछ भी देखने में, कुछ भी मतलब बताने में कैपेबल नहीं है। तो ये मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। इसका अथवा में क्वेश्चन था सिनेमा शूटिंग में कैमरे की अहम भूमिका है, इसमें भी कैमरे की भूमिका आपको बतानी है, तो आप यहाँ से जाकर देख सकते हैं। आपको समीक्षा करना है तो कैमरे की भूमिका इसमें आपको प्लस पॉइंट भी बताना है और कैमरे के नेगेटिव पॉइंट्स भी बताने हैं और उसके बाद अपने आंसर को कंक्लूड करना है। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है कि मदर इंडिया मदर इंडिया या पीके, इन दोनों फिल्मों में से किसी एक पर आपको समीक्षा करनी है। तो मदर इंडिया, पीके, ये दीवार, ये सारे फिल्म, ये मुगले आज़म, ये सारे फिल्म मैंने अपलोड कर रखे हैं, तो वो भी आप जाकर चेक कर सकते हैं। और समीक्षा में हम यही बताते हैं कि उसके पॉजिटिव इम्पैक्ट क्या पड़े समाज पर, निगेटिव इम्पैक्ट उसका क्या पड़ा, तो ये आप अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिफ्थ लास्ट क्वेश्चन है कि इसमें से किन्हीं तीन पर आपको क्या करना है, संक्षिप्त में नोट्स बनाने हैं। तो क है साहित्य और सिनेमा का अंतर संबंध, तो ये टॉपिक भी अपलोडेड है, आप जाकर चेक कर लीजिएगा कि हिंदी सिनेमा और साहित्य का बहुत गहरा संबंध है, दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। साहित्य में अगर कुछ लिखा जाता है तो सिनेमा उसे प्रसारित करके दिखाता है, तो ये आप लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है कला सिनेमा, कला सिनेमा भी अपलोडेड है वीडियो इसकी, तो आप जाकर देख सकते हैं। डम्बिंग आप चाहे तो छोड़ दीजिएगा, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। उसके बाद वैसे डम्बिंग में मतलब आप लिख सकते हैं, उसमें ये आप लिख सकते हैं कि सिनेमा में कभी-कभार ऐसा होता है कि कोई मूवी बहुत हिट कर जाती है और कोई मूवी क्या हो जाता है तो वो बहुत ज़्यादा हिट नहीं करता है, लॉस हो जाता है निर्माता को, तो ऐसा आप बना के लिख सकते हैं। उसके बाद सिनेमा निर्माण की चुनौतियाँ, क्या-क्या चुनौतियाँ हैं, तो बहुत सारी चुनौतियाँ हैं कि आ, मतलब अच्छा कैमरा होना चाहिए, उसके बाद वातावरण अच्छा होना चाहिए, उसके बाद अच्छे कंटेंट होने चाहिए। अगर ये सब नहीं हुआ तो जो मूवी है वो हिट नहीं कर पाएगी और वो फ्लॉप हो जाएगी, तो ये आप लिख सकते हैं। और लास्ट है दीवार की संवाद योजना, तो दीवार मूवी अपलोडेड है, आप जाकर देख सकते हैं। तो ये आपके टोटल क्वेश्चंस थे, फाइव क्वेश्चंस थे, तो इनमें से friends अगर आप फाइव टॉपिक्स करके जाते हैं तो डैम श्योर कि आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा जाने वाला है। और प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए एक बार First Flight channel का, उस पर सारे वीडियोस अपलोडेड है हिंदी सिनेमा के, तो वहाँ से आपकी एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। तो थैंक यू सो मच दोस्तों जुड़े रहने के लिए। वीडियो अच्छी लगे तो like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और दोस्तों में share करना मत भूलिएगा। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ नए वीडियो में। धन्यवाद।